क्या आपको YouTube में वीडियो डाउनलोड करने की टाइम बहुत ज़्यादा लगता है? मेरे पास दो तरीका है आज इस वीडियो में हम देखेंगे YouTube में वीडियो डाउनलोड करने की टाइम कैसे कम से कम टाइम में किया जा सके तो चलिए शुरू करते है अगर आप फिल्मोरा प्रीमियम प्रो या सोनी के कोई भी सब्टेयर से आप वीडियो एडिट करते हैं तो आपको एक सीच जरूर देखा होगा कि वीडियो की साइज बहुत ज्यादा हो जाता है तो ऐसे में इस वीडियो को साइज अगर ठीक करना है तो आपको दो तरीका है एक आप केमटीशेया को यूश कर सकते हैं केमटीशेया में जाके उस वीडियो को फिर रेंडिरिंग करिए तो आपको लगभग 60 या 70 परसें बहुत ज़्यादा घड़ जाएगा और वीडियो को क्वालिटी वह सेम ही रहेगा ठीक तब इस दोनों को यूज़ कर सकते हैं लिंक डेस्किप्शन में है तो पहले गूगल में हैंब्र को सार्च करते हैं और यहाँ पर पहला जो लिंक आएगा इसे क्लिक करना है क्लिक करने के बाद इस तरह की जो पहला लिंक आएगा यहाँ पर आपको क्लिक करना है सिंप्ली क्लिक कर दिजिए बहुत चोटा है सौप्ट्रायर है इजिली डाउनलोड हो जाएगा 12 MB का है लोकेशन दे दिजिए और सेब में क्लिक किजिए मेरा पहले से ही क्या हुआ है त कि हेंबेक ओपिन होने के बाद अब आपको कोई भी फाइल चापे है वह से सिंप्लिफाइक फाइल को यहाँ पर पेस्ट कर देना है ड्रॉप कर देने के बाद आपको जो सेटिंग करना है यहाँ पर वेपो अप्टमाइज में क्लिक करना है समरी में और उसके बाद आपको जाना है वीडियो में वीडियो में जाके आपको कॉंस्टेंट फ्रेम रेट यहाँ पर क्लिक करना है ठीक है और जितना ज़्यादा आप लो करेंगे आपका वीडियो को साइज भी कम हो जाएगा तो इसे मैं डीफाल्टी रहना देता हूँ और उसके बाद स्टार्ट एंकोडिंग में स्टार्ट एंकोड में क्लिक करता हूँ दोस्तों अगर आप जियो किसी में यूज करते हो तक वो वीडियो अपलोड के टाइम बहुत कम स्पीड देखना को मिल सकता है इसे ठीक करने के लिए आपको कोई भी नामबर पर कॉल करना है तो आप देख सकते वह पर आपका स्पीड वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएग मैं फ्लार के लिए उट्बाल